तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि क्या BTech CSE का कोर्स पूरा करने के बाद क्या एमबीए का जो कोर्स है उसे किया जा सकता है कि नहीं। तो आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल में। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें क्योंकि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी। और आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेज के बारे में भी वीडियोस मिल जाएंगी। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर आपसे मैं MBA Course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो एमबीए का मतलब होता है मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, जो कि एक पोस्ट ग्रेजुएट लेवल की डिग्री का कोर्स होता है। तो यह कोर्स दो वर्ष का कोर्स होता है जिसमें कुल चार सेमेस्टर होते हैं। तो अगर आपने BTech CSE का कोर्स किया है, यानी अगर आपने बीटेक कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग का आपने कोर्स किया है और उसके बाद अगर आप MBA Course करना चाहते हो तो क्या आप एलिजिबल होते हो कि नहीं? तो मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों, जी हाँ, आप एलिजिबल होते हो। यानी अगर आपने BTech CSE का कोर्स किया है, आप एमबीए के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। काफ़ी सारी ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो अलो करती हैं कि अगर आपने BTech CSE का कोर्स किया है, इसके बाद आप एमबीए के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हो। वैसे तो एमबीए का कोर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छा कोर्स माना जाता है, जो कि आज के टाइम में काफ़ी सारे स्टूडेंट्स इस कोर्स को करते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे MBA Course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। तो अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेज के बारे में भी वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें भी एक बार जाकर जरूर देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको जय वीडियो कैसी लगी? अगर आपको जय वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।